गुड इवनिंग, नमस्कार। कैसे हैं भाई आप सभी लोग? आई थिंक आप सभी लोग ठीक ठाक होंगे और प्रीवियस क्लास आपको अच्छी लगी होगी। लास्ट क्लास में हमने आपको एमसीक्यू के बारे में तमाम अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कराए थे, लेकिन आज की क्लास में हम आपको टॉपिक बताने वाले हैं बेटे। जैसा कि आप जानते हैं, आज की क्लास में हम आपको LORD DUFFERIN के बारे में, लॉर्ड लैंसडॉन के बारे में और LORD ELGIN सेकेंड के बारे में पढ़ाने वाले हैं। आज हम आपको विधिवत ये तीन टॉपिक्स कवर कराने वाले हैं, जो कि बड़ा अच्छा ही है। LORD DUFFERIN के बारे में तो आपने सुना है, इसका शासनकाल 1884 से 1888 तक था। दूसरा हम आपको लॉर्ड लैंसडॉन के बारे में बताने वाले हैं। 1888 से 1894 तक लैंसडॉन का शासनकाल था। और बेटे LORD ELGIN सेकेंड 1894 से 1898 तक आया था। तो याद रखिएगा, ये तीन के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है बेटे। तो हमारे कितने दोस्त लोग जुड़ गए हैं। Ankaj Sharma good evening, Ram Kumar good evening बेटे, हरीश टमटा भी आ गए हैं गुड इवनिंग, आ, धनराज कौरव हैं बेटे हमारे साथ गुड इवनिंग, वैभव सिंह हैं गुड इवनिंग सर बेटे गुड नमस्कार, मोहम्मद निशार हैं हमारे साथ, sir please would you mention the colonial administration. बिल्कुल बेटे क्यों नहीं, व्हाई नॉट। बिल्कुल कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन में आप हर एक गवर्नर जनरल वाइसरॉय के बारे में हम बताते चल रहे हैं बेटे। और हमारे साथ कीर्तिप टोपो गुड इवनिंग बेटे। तो हमारे साथ कई सारे बच्चे जुड़े हुए हैं और जो बच्चे नमस्ते गुड इवनिंग कर रहे हैं उन सब का स्वागत है।
और निवास रॉय सर क्लास डेली होता है क्या? बिल्कुल बेटे, आजकल डेली चल रहा है, संडे छोड़ करके, संडे छोड़ करके लगभग पर डे क्लास हो रही है। और यह फ्रीडम स्ट्रगल यानी Modern History के बारे में हम आपको बता रहे हैं। आप जानते हैं Modern History में हमने काफ़ी सारी क्लासेस ले चुका हूँ और कई सारी लाइव क्लासेस हैं इसमें, और दो तो ऐसी क्लासेस हैं जो Modern History के एमसीक्यू पर हैं बेटे। काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं जिसे आप जाकर के इस चैनल पर SKY पाठशाला में आप देख सकते हैं। और इस चैनल को आप सब्सक्राइब ना किए हों तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और इसको लाइक और शेयर भी कर सकते हैं यदि आप चाहें, ना चाहें तो मत करें, ज़बरदस्ती नहीं है। हम इस चैनल पर आपको फ्री में क्लास दे रहे हैं और वैसे तो बहुत सारी वीडियो पड़ी हैं इस पे, लेकिन आज की क्लास हम आपको LORD DUFFERIN, लॉर्ड लैंसडॉन और LORD ELGIN सेकेंड के बारे में बताने वाले हैं। जैसा कि आप जानते हैं, लॉर्ड रिपन के बाद LORD DUFFERIN भारत का वाइसरॉय बनकर आया था। अब आप देखिए, डफरिन के शासनकाल में सबसे महत्वपूर्ण घटना बेटे इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किया गया था 1885 में LORD DUFFERIN के शासनकाल में। इसके बारे में हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं। लेकिन इसके अलावा LORD DUFFERIN के शासनकाल में थर्ड एंग्लो बर्मीज वार लड़ा गया था, या बर्मा की तृतीय लड़ाई। 1885-86 में बर्मा की तीसरी लड़ाई बेहद इंपॉर्टेंट था बेटे। और इसी समय यानी डफरिन के शासनकाल में अफगानिस्तान पर रशिया का दबाव, पंजदेह प्रॉब्लम्स के बारे में आपने सुना होगा। 1885 में पंजदेह प्रॉब्लम्स आया था। मर्ब ओएसिस नदी को अफगानिस्तान रशिया के बीच का बॉर्डर डिसाइड किया गया था, या यूँ कह सकते हैं कि अफगानिस्तान पर रशिया के दबाव को कम करने के लिए LORD DUFFERIN के शासनकाल में रशिया के साथ समझौता किया गया था, जिसमें मर्ब ओएसिस नदी को दोनों के बीच बॉर्डर डिसाइड किया गया था। और बेटे आगे चलकर इंडिया और अफगानिस्तान का बॉर्डर डिसाइड किया गया था, लेकिन इंडिया अफगानिस्तान का बॉर्डर लॉर्ड लैंसडॉन के समय में डिसाइड किया गया था। कब? 1894 में। मार्टिमर मार्टिमर डूरंड को अपॉइंट किया गया था, जिसको हम बताने वाले हैं। चलिए हम सबसे पहले डफरिन की चर्चा करते हैं।
डफरिन, LORD DUFFERIN इंडिया में लॉर्ड रिपन के स्थान पर आया था, ध्यान दीजिएगा। और LORD DUFFERIN के शासनकाल में बेहतरीन पॉइंट्स 28 दिसंबर 1885 को इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हुई थी बेटे। पहले नाम इसका इंडियन नेशनल यूनियन रखा गया था। तो ध्यान रखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय संघ के नाम से इसको स्टार्ट किया गया था, बाद में इसका नाम चेंज करके इंडियन नेशनल कांग्रेस रखा गया था। हला Indian National Union, Indian National Congress लगभग सेम है बेटे, बट याद रखिएगा इनिशियल नाम इसका यही दिया गया था, भारतीय राष्ट्रीय संघ। बाद में इसको भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नाम से जाना गया है। वैसे तो आप जानते हैं कांग्रेस शब्द जो है यह अमेरिकी संसद का नाम है। अमेरिका की पार्लियामेंट को कांग्रेस कहते हैं, जिसमें उच्च सदन का नाम, उच्च सदन का नाम सीनेट है और निम्न सदन का नाम प्रतिनिधि सभा है। यानी senate upper house, house of representative lower house है, ये आप जानते हैं। कांग्रेस शब्द का मीनिंग अगर आपसे पूछा जाए, कांग्रेस शब्द का मतलब होता है सम्मेलन यानी कॉन्फ्रेंस। एक बात और आपको बताते हैं जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना से पहले, इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना से पहले इंडिया में एक संस्था 1883 में, 1883 में सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने बनाई थी। उसका नाम था इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस। तो बड़े ध्यान रखिएगा, यह प्रश्न पूछा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व ऐसी संस्था का नाम जो ऑल इंडिया लेवल पर स्थापित किया गया था, तो उसका नाम था इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस। 1883 में सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने स्थापित किया था। तो कई बार यह प्रश्न पूछा जा चुका है, थोड़ा सा नॉलेज के लिए हम आपको बता देते हैं कि 1883 में इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस यह नाम, इसकी स्थापना सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने किया था। ध्यान दें, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से पहले इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कैलकटा में किया था। और अगर आपसे यह पूछा जाए कि जब 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन बॉम्बे में चल रहा था तो उस समय कलकत्ता में किसका अधिवेशन चल रहा था बेटे? तो इसी का सेशन चल रहा था। कैलकटा में इसका 1883 में फर्स्ट सेशन हुआ और फिर 1885 में अगला सेशन इसका 1885 में भी कलकत्ता में था। तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो कि आईसीएस फेल हो चुके थे और सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने कांग्रेस से पूर्व ऑल इंडिया लेवल की पहली संस्था बनाई थी। नाम बेटे यही है, इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस। तो चलिए हम आपको इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में बताते हैं। कांग्रेस शब्द का मतलब होता है सम्मेलन, यानी कॉन्फ्रेंस ही होता है। पहला नाम यूनियन पड़ा था, यानी संघ बना था। अब अगर आपसे यह कहा जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने क्यों किया, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के पीछे ब्रिटिश मानसिकता क्या थी? What was the motive of British government behind the formation of Indian National Congress? पहला प्रश्न यह है बेटे कि एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने कांग्रेस की स्थापना किस उद्देश्य से किया? क्या एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने स्वयं इसकी स्थापना किया या फिर इसकी स्थापना के पीछे ब्रिटिश गवर्नमेंट का हाथ था बेटे? तो सारी बातों को ध्यान में रखते हुए ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस की स्थापना ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंडिया में करवाया। ब्रिटिश गवर्नमेंट यह चाहती थी कि इंडिया में एक ऐसी पार्टी हो, एक ऐसा कांग्रेस हो जिसमें भारत के नेता भी शामिल हों और ब्रिटिश गवर्नमेंट के नेता भी इसमें प्रतिनिधि हों और ब्रिटिश गवर्नमेंट के जो प्रतिनिधि कांग्रेस में होंगे वह भारतीय नेताओं के विचारों को जान जाएँ और इस विचार को चुपके से ब्रिटिश गवर्नमेंट को बता दें कि अगला कदम भारतीय नेताओं का क्या है। तो बड़े ध्यान रखिएगा कि भारतीय नेताओं के हर एक कदम को जानने के लिए एक नेक्स्ट स्टेप्स इंडिया में इंडियन लीडर्स क्या करने वाले हैं, कहाँ क्रांति करने वाले हैं, उसे पता करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने कांग्रेस की स्थापना जानबूझ के करवाई थी। वैसे दादा भाई दादा भाई नौरोजी का नाम तो आपने सुना है। दादा भाई नौरोजी पहले ऐसे इंडिया के लीडर थे जिन्होंने कांग्रेस बनाने की मांग सबसे पहले किया था, लेकिन उस समय कोई ध्यान नहीं दिया और उस समय कांग्रेस बन नहीं पाई। बाद में इसका क्रेडिट एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, एक रिटायर्ड आईसीएस था, स्कॉटलैंड से रिटायर्ड होकर आया था। यह एक रिटायर्ड आईसीएस था और retired ICS Allan Octavian Hume पक्षी प्रेमी था बेटे, बर्ड लवर भी था। चलिए, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहां पर किया गया था? बॉम्बे में। इसकी स्थापना बंबई में किया गया और किसने किया है बेटे? तो एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, शॉर्ट में इसको ए ओ ह्यूम कहते हैं, बट एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, इन्होंने कांग्रेस की स्थापना बंबई में किया था। बेटे ध्यान देने वाली बात है कि यह एक रिटायर्ड आईसीएस था, रिटायर्ड आईसीएस। देखिए, यह कई जगहों पर आईसीएस के रूप में काम कर चुका था, आयरलैंड में भी काम कर चुका था, वेल्स में भी काम कर चुका था, स्कॉटलैंड में भी था। तो यह रिटायर्ड आईसीएस स्कॉटलैंड से इंडिया आया था और फिर इसी ने कांग्रेस की स्थापना, ब्रिटिश गवर्नमेंट के इशारे पर कांग्रेस की स्थापना कर दिया। तो ध्यान दीजिएगा, कांग्रेस शब्द का मीनिंग सम्मेलन होता है, कॉन्फ्रेंस होता है। कांग्रेस की स्थापना की डिमांड सबसे पहले दादा भाई नौरोजी ने किया था, लेकिन क्रेडिट कौन लिया? ए ओ ह्यूम ने लिया। इस डेट को कांग्रेस की स्थापना बॉम्बे में हुआ था। बॉम्बे में किस स्थान पर बेटे? ग्वालिया टैंक रोड पर, ग्वालिया टैंक रोड के पास, जहां पर इसका पहला सम्मेलन भी हुआ था, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत पाठशाला में। एक बार ये क्वेश्चन पुटअप किया गया था कि पहला अधिवेशन बॉम्बे में किस स्थान पर बुलाया गया, तो ग्वालिया टैंक रोड पर गोकुलदास तेजपाल संस्कृत पाठशाला में या संस्कृत कॉलेज में हुआ था। खैर हम आपको बताते हैं अभी इसको, बट इसका एम अगर आपसे पूछा जाए कि इसका उद्देश्य क्या था, किसका, कांग्रेस बनाने का उद्देश्य क्या था, लक्ष्य क्या था, तो बड़े कांग्रेस बनाने का मुख्य उद्देश्य ध्यान रखिएगा सेफ्टी वाल्व था। सेफ्टी वाल्व का मतलब होता है सुरक्षा नली।
सेफ्टी वॉल्व यानी सुरक्षा नली, वैसे यह चीज कांग्रेस के लिए लाला लाजपत राय ने कहा था। लाला लाजपत राय ने, लाला लाजपत राय ने बेटे कांग्रेस के लिए सेफ्टी वाल्व शब्द यूज किया था। अब आपको बता देते हैं कि क्यों सेफ्टी वाल्व यूज किया है। आप जानते हैं प्रेशर कुकर में, प्रेशर कुकर में सेफ्टी वाल्व का प्रयोग किया जाता है। क्यों? आप सभी को पता है। प्रेशर कुकर में सेफ्टी वाल्व का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है कि मान लीजिए अगर प्रेशर कुकर की सीटी ना बजे, गैस ना निकल पाए, तो उसमें लगी ढक्कन में सेफ्टी वाल्व उस टेम्परेचर पर गल जाएगी और फिर वहाँ से हवा लीक होने लगेगा। अर्थात प्रेशर कुकर को फटने से बचाने के लिए प्रेशर कुकर में सेफ्टी वाल्व का प्रयोग किया जाता है। वह धातु उस टेम्परेचर पर गल जाती है, फिर वहाँ से गैस लीक करने जा-, लग जाती है। तो बड़े ध्यान रखिएगा, इंडिया इस समय इंडिया एक प्रेशर कुकर था जहाँ राष्ट्रीयता की भावना लोगों में जगह-जगह फैल रही थी, जहाँ इंडिया में राष्ट्रीय आंदोलन चल रहे थे, क्रांतिकारी गतिविधियाँ भी चल रही थी। इसलिए भारत इस समय एक प्रेशर कुकर से कम नहीं था और कांग्रेस उसमें लगी सेफ्टी वाल्व थी। इस कांग्रेस से, इस कांग्रेस से भारतीय नेताओं, नेताओं के विचार लीक हो जाएँगे, ब्रिटिश गवर्नमेंट को पता चल जाएगी, ब्रिटिश गवर्नमेंट क्रांति होने से पहले दबा देगी बेटे। तो इसलिए याद रखिएगा, कांग्रेस को सेफ्टी वाल्व किसने कहा था? तो लाला लाजपत राय ने कहा था। कांग्रेस बनाने का उद्देश्य क्या था? सेफ्टी वाल्व की तरह इंडिया में काम करेगी। इंडिया में होने वाली क्रांतिकारी गतिविधियों के बारे में ब्रिटिश गवर्नमेंट को पता चल जाएगी और क्रांति होने से पहले ब्रिटिश गवर्नमेंट इसको दबा देगी। लाला लाजपत जो शब्द यूज किया है सेफ्टी वाल्व, बहुत ही सटीक वर्ड था। अब देखिए, प्रारंभ में कांग्रेस जो थी वह मॉडरेट डोमिनेटेड थी, नरम दल इसमें ज्यादा हावी थे बेटे। लेकिन जिस उद्देश्य से कांग्रेस को अंग्रेजों ने बनवाया वह उनका उद्देश्य पूरा नहीं हो पाया। जब इन अंग्रेजों का उद्देश्य कांग्रेस से पूरा नहीं होता दिखा तो लॉर्ड कर्जन ने आगे चलकर कांग्रेस को ये बैंडिट ग्रुप कहा था, बदमाशों का गिरोह कह दिया था। लॉर्ड कर्जन ने देखा कि यह कांग्रेस अंग्रेजों के हित में काम नहीं कर रही है तो इसकी बड़ी आलोचना करने लगा, कहा यह बदमाशों का गिरोह है।
और जब कर्जन सफल नहीं हुआ तो कांग्रेस के सदस्यों में मतभेद पैदा करना स्टार्ट किया, जिसका रिजल्ट 1907 में सूरत में कांग्रेस का विभाजन था बेटे। आगे हम चर्चा करेंगे, लेकिन आइए कुछ और पॉइंट आप देखें। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना बॉम्बे में ए ओ ह्यूम ने किया। उद्देश्य सुरक्षा नली किसके लिए? ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए सुरक्षा नली का काम करेगी। यहाँ अब आपको बताते हैं कांग्रेस का बेटे पहला अधिवेशन। अगर आपसे पूछा जाए कि planned venue of the first INC session, first INC session, ऐसा कोई क्वेश्चन पुटअप किया जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ होना था, तो प्रथम अधिवेशन वेन्यू था बेटे पुणे। पहला अधिवेशन महाराष्ट्र के पुणे में होना था, लेकिन कब? 1885 में। कांग्रेस का पहला अधिवेशन पुणे में 1885 में होना था, लेकिन गुजरात में प्लेग फैल गया। याद रखें, गुजरात में प्लेग फैल गया और पुणे में डायरिया फैल गया, पुणे में कालरा फैल गया, इसलिए इसका वेन्यू पुणे से शिफ्ट करके, वेन्यू को शिफ्ट करके पुणे से बॉम्बे लाया गया था। तो बड़े फर्स्ट सेशन अगर आपसे पूछा जाए 1885 में दिसंबर में ही, तो फर्स्ट आईएनसी सेशन, प्रथम कांग्रेस अधिवेशन यदि आपसे पूछा जाए, कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ पर हुआ, तो बॉम्बे में। किस जगह पर? ग्वालियर टैंक रोड के पास। गोकुलदास, गोकुल दास तेजपाल संस्कृत पाठशाला में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन गोकुलदास तेजपाल संस्कृत पाठशाला में बुलाया गया था। इस अधिवेशन में बहत्तर सदस्यों ने भाग लिया था। इस अधिवेशन में 72 डेलीगेट्स पार्टिसिपेट हुए थे, बड़े बहत्तर सदस्यों ने भाग लिया था। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यह प्रश्न भी पूछा जा चुका है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ पर होना था, लेकिन वहाँ नहीं हुआ। क्यों कि नहीं हुआ? क्योंकि गुजरात में प्लेग फैल गया, पुणे में डायरिया फैल गया, यानी कालरा फैल गया, इसलिए पुणे से वेन्यू शिफ्ट करके बॉम्बे में, कहाँ पर? ग्वालियर टैंक रोड पर गोकुलदास तेजपाल संस्कृत पाठशाला में बुलाया गया था।
इस अधिवेशन की अध्यक्षता अगर आपसे पूछें कि इसमें अध्यक्ष कौन था, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता पहली बार वोमेश चंद्र बनर्जी ने किया था। सबको पता है ये, वोमेश चंद्र बनर्जी ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे। तो बड़े यह बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमने आपको अभी बताए हैं। आई थिंक आप सभी लोगों को ये पॉइंट समझ में आ गए होंगे। और हमारे साथ जुड़े हुए हैं भानु राठौर, नमस्कार बेटे, सभी बच्चे पढ़ रहे हैं। हेलो बेटे, एस के Yaduvanshi, Sanju Rana hello hello, Ankaj Sharma safety valve theory yes बेटे, राजकुमार यस बेटे, Ankaj Sharma sir founding members बता दीजिए आईएनसी के। बड़े फाउंडिंग मेंबर्स में कई सारे हैं, उनके नाम हम आपको बता देते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना में जो सदस्य शामिल हैं उनके नाम है दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी के बारे में आपने पढ़ा होगा, इनको grand old man of India कहा गया है, भारत के भीष्म पितामह। अगर आपसे ये पूछा जाए कि सबसे पहले कांग्रेस जैसी संस्था बनाने की मांग किसने किया था, तो बेटे दादा भाई नौरोजी ने किया था। लेकिन क्रेडिट एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ले बैठा। वह एक रिटायर्ड आईसीएस था, वह पक्षी प्रेमी भी था, इंडिया में रिटायर्ड होके आया था और उसने कांग्रेस बना दिया। क्रेडिट एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने लिया। संस्थापक सदस्यों में दादा भाई नौरोजी का नाम है, याद रखें एमजी रानाडे का नाम है। फाउंडर मेंबर्स में दादा भाई नौरोजी, इसके अलावा गोपाल कृष्ण गोखले, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी, डब्ल्यू सी बनर्जी, बाद में सुरेंद्रनाथ बनर्जी भी आ गए थे बड़े इसमें। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस को कांग्रेस के साथ 1885 में मर्ज कर लिया था। तो जिस समय कांग्रेस का पहला अधिवेशन बॉम्बे में चल रहा था, कलकत्ता में ऑल इंडिया नेशनल कॉन्फ्रेंस का अधिवेशन कलकत्ता में 1885 में चल रहा था। बाद में कांग्रेस और कॉन्फ्रेंस दोनों मर्ज हो गई थी, ठीक है। तो दादा भाई नौरोजी, इनके साथ फिरोज शाह मेहता, गोपाल कृष्ण गोखले, बदरुद्दीन तैयब जी, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, ये तो थे ही। एक बात और आपको बता देते हैं, यहां बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कांग्रेस के पहले अधिवेशन का अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी था बेटे, और कांग्रेस के पहले महासचिव पूछें तो ए ओ ह्यूम थे। ये भी ध्यान रखें, first secretary या इसको कह सकते हैं फर्स्ट जनरल सेक्रेटरी, प्रथम महासचिव कांग्रेस का। आईएनसी का प्रथम महासचिव आपसे पूछें तो एलन ऑक्टेवियन ह्यूम थे। तो चलिए हम आपको आगे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ाते हुए आगे बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन प्रतिवर्ष होता था। इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन प्रतिवर्ष बुलाया जाता था। याद रखें, प्रारंभ में कांग्रेस मॉडरेट डोमिनेटेड थी, बाद में कांग्रेस में एक्सट्रीमिस्ट और मिलिटेंट एक्टिविटी वाले डोमिनेट होने लगे थे। बाद में इसके फिर गांधीयन युग आ गया, जिसमें गांधी जी को आप कह सकते हैं नॉन वायलेंट को एडॉप्ट किया और लास्ट तक गांधी उस पर अडिग रहे बेटे। तो दादा भाई नौरोजी यह सबसे वयोवृद्ध नेता थे, वयोवृद्ध नेता पारसी धर्म के थे। आइए बेटे 1885 86 में थर्ड बर्मीज वार, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, थर्ड बर्मीज वार, तृतीय बर्मा का युद्ध, बर्मा का तीसरा युद्ध LORD DUFFERIN के समय में हुआ था, जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप जानते हैं, फर्स्ट बर्मीज वार 1824 से 1826 तक लड़ा गया था, 1824 से 1826 तक लड़ा गया था। उस समय लॉर्ड एमहर्स्ट गवर्नर जनरल था ब्रिटिश कंपनी की तरफ से। फर्स्ट बर्मीज वार में बर्मा हार गया था। 1826 में यांदाबो की संधि के द्वारा ब्रिटिश कंपनी को बर्मा में ट्रेड राइट्स मिल गया था, व्यापारिक अधिकार मिल गया था। 1852 में सेकेंड बर्मीज वार लड़ा गया, बर्मा का दूसरा युद्ध 1852 में लड़ा गया। दरअसल ब्रिटिश व्यापारी जो बर्मा में व्यापार कर रहे थे, बर्मा के किंग के अगेंस्ट में लॉर्ड डलहौजी को शिकायत किया। लॉर्ड डलहौजी ने बर्मा के किंग पर आक्रमण कर दिया और कुछ ही दिन में 1852 में बर्मा का किंग हार गया। पीगू को, जिसको लोअर बर्मा के नाम से भारत में शामिल कर लिया गया था। तो बड़े डलहौजी के समय में 1852 में सेकेंड बर्मीज वार में किंग थीबा हार गया था। पीगू यानी लोअर बर्मा को इंडिया में शामिल कर लिया डलहौजी ने। थर्ड एंग्लो या थर्ड बर्मीज वार डफरिन के समय में लड़ा गया है, ध्यान दीजिएगा, थर्ड बर्मीज वार डफरिन के समय में लड़ा गया है।
डफरिन के समय में थर्ड बर्मीज वार लड़ने की क्या नौबत आई, क्या कारण था, उसे हम बताते हैं, ध्यान से सुने आप। दरअसल <clears throat> बॉम्बे बर्मा ट्रेडिंग कंपनी थी, याद रखिएगा, बॉम्बे बर्मा ट्रेडिंग कंपनी। यह ट्रेडिंग कंपनी बर्मा के रास्ते चीन से व्यापार करती थी और अच्छा मुनाफा कमाती थी। लेकिन बर्मा के किंग थीबा ने बॉम्बे बर्मा ट्रेडिंग कंपनी पर प्रतिबंध लगा दिया। बॉम्बे बर्मा ट्रेडिंग कंपनी को व्यापार करने पर रोक लगा दिया, भारी टैक्सेस थोप दिया। एक तो कारण यह था। दूसरा कारण एक और है बेटे, फ्रेंच इनवाय बर्मा में इनवाइट किया गया। फ्रांस का एक राजदूत बर्मा के किंग ने अपने किंगडम कैपिटल में इनवाइट किया और उसका भव्य स्वागत किया। फ्रांस के दूत का बर्मा में स्वागत से कंपनी नाराज हो गई। क्यों नाराज हो गई? कारण यह था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट फ्रांसीसियों को बहुत पहले हरा चुकी थी। फ्रांसीसी किसी दोस्त देश के साथ अगर संबंध स्थापित करता तो उससे ब्रिटिश कंपनी को खतरा महसूस होता था। इसलिए फ्रांसीसियों को बर्मा के किंग को कहा गया कि इसको अपने यहाँ मत रखो, नहीं माना। तो दो कारण थे बेटे। French envoy in Burma king Thibaw के दरबार में गया, उसका स्वागत किया गया, कंपनी मना किया, किंग नहीं माना। दूसरा, बॉम्बे बर्मा ट्रेडिंग कंपनी ने डफरिन को कई बार शिकायत लगाया, किंग थीबा उस पर तमाम प्रतिबंध लगा रहा है, व्यापार को नहीं करने दे रहा है। इस वजह से 1885-86 में डफरिन के शासनकाल में किंग थीबा पर आक्रमण कर दिया। बेटे किंग थीबा बुरी तरह से हार गया। 1886 में अपर बर्मा को इंडिया में मिला लिया। तो याद रखिएगा, किंग थीबा, किंग थीबा बर्मा का इस समय राजा था। यहां का किंग थीबा वाज डिफीटेड। तो बेटे बर्मा का किंग थीबा गवर्नमेंट के द्वारा हरा दिया गया और इस हार के बाद 1886 में upper Burma, upper Burma annexed in British India. ध्यान दें, अपर बर्मा का मतलब ऊपरी बर्मा, को ब्रिटिश भारत में शामिल कर लिया गया। ब्रिटिश भारत में विलय कर लिया था। यह बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है। डफरिन के शासनकाल में पूरा बर्मा इंडिया आ गया था बेटे। एक बार फिर बता देते हैं, 1852 में लोअर बर्मा, लोअर बर्मा जिसको पीगू कहा गया है, इसे डलहौजी ने भारत में मिला लिया था। बर्मा दो पार्ट में है, लोअर बर्मा 1852 में आ गया और अपर बर्मा 86 में आ गया। पूरा बर्मा इंडिया में मिला लिया। इंडिया से ही बर्मा में शासन होता था। और बेटे यहां एक बात और है, बर्मा 1937 में इंडिया से अलग किया गया था। बर्मा, बर्मा को 1937 में भारत से अलग किया गया था। तो यदि आपसे ऐसा कोई प्रश्न पुटअप किया जाए कि बर्मा किस एक्ट के द्वारा अलग किया गया, तो 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के द्वारा बर्मा इंडिया से अलग किया, लेकिन बर्मा फ्री नहीं किया गया था। बर्मा 1937 में अलग हुआ, बर्मा 1948 में फ्री हुआ था बड़े। तो डलहौजी के शासनकाल की यह एक अद्भुत घटना, अपर बर्मा भी इंडिया में मिला लिया गया था। ठीक है, अपर बर्मा भी इंडिया में शामिल कर लिया गया था। लेकिन बेटे यहां एक बात और आपको बताते हैं, 1877 में, 1887 में, 1887 में आप देखें डफरिन के समय में 1887 में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी डफरिन के शासनकाल में स्टार्ट किया गया था। डफरिन के शासनकाल में इलाहाबाद विश्वविद्यालय को प्रारंभ किया गया था। इंडिया में 1882 में तीसरा विश्वविद्यालय, तीन विश्वविद्यालय बताए थे आपको। 1857 में कैलकाटा यूनिवर्सिटी, बॉम्बे यूनिवर्सिटी और मद्रास यूनिवर्सिटी। लेकिन बेटे 1882 में पंजाब यूनिवर्सिटी बना था। 1887 में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी पांचवा यूनिवर्सिटी था, डफरिन के समय में बना था। और 1887 में अफगानिस्तान और रशिया का बॉर्डर फिक्स्ड किया गया था।
अफगानिस्तान रूस के बॉर्डर को अठारह सौ सत्तासी में 1887 में फिक्स्ड कर दिया। पंजदेह जिसे रशिया चाह रहा था उसे दे दिया। मर्व ओएसिस नदी को बॉर्डर बना दिया और रशिया को कहा कि वह पंजदेह के आगे न बढ़े, मर्व ओएसिस नदी को क्रॉस न करे। इसलिए रशिया का दबाव अफगानिस्तान पर कम करने के लिए 1887 में डफरिन के शासनकाल में यह समझौता हुआ था बड़े। और वैसे डफरिन के शासनकाल में कांग्रेस के और कई अधिवेशन बुलाए गए थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के और कई अधिवेशन हुए थे बड़े। तो आइए देखते हैं कांग्रेस के कुछ एक दो अधिवेशन और। डफरिन के शासनकाल में 1886 में कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था। तो ध्यान दीजिएगा, 1886 में दिसंबर में सेकेंड आईएनसी सेशन, कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन कैलकाटा में बुलाया गया था। और बेटे इसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे। दादा भाई नौरोजी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सेकेंड अध्यक्ष बने थे। तो बड़े सेकेंड कांग्रेस अधिवेशन कलकत्ता में हुआ, दादा भाई नौरोजी को अध्यक्ष बनाया गया। इन्हीं को grand old man of India कहा गया है, grand old man of India, Bharat के भीष्म पितामह इनको कहा गया है, भारत के भीष्म पितामह इनको कहा गया है। और यह धर्म से तो पारसी थे बेटे, पारसी रिलीजन को मानते थे। और इन्होंने पारसियों के लिए एक संस्था बनाई थी 1851 में, रहनुमाई मजदास्नाय। यह बड़ी फेमस संस्था है, रहनुमाई मजदास्नाय। तो यह बड़ी प्रसिद्ध संस्था थी, रहनुमाई मजदास्नाय, पारसियों के वेलफेयर की संस्था थी रहनुमाई मजदास्नाय। 1851 में इन्होंने स्थापित किया था बॉम्बे में। और इसके अलावा आप जानते हैं यह किताब इनकी बड़ी फेमस है, poverty and un British rule in India. यह किताब इनकी बेहद फेमस है। गरीबी और भारत में ब्रिटिश कुशासन, ब्रिटिश कुशासन बेहद फेमस किताब है। इस किताब में इन्होंने एक सिद्धांत दिया है बेटे, drainage theory of wealth, drainage theory of wealth, अर्थात इसको कहते हैं धन निष्कासन का सिद्धांत, धन निष्कासन का सिद्धांत। तो बेहद फेमस किताब है यह किताब, धन निष्कासन के सिद्धांत को दिया है, किस तरह भारत के धन को अंग्रेज इंग्लैंड की ओर प्रवाहित कर रहे थे। जैसे पानी नाले में बहता है, नदी में जाता है, ऐसे भारत का धन पानी की तरह बह रहा है और यह इंग्लैंड को जा रहा है। तो धन निष्कासन का यह सिद्धांत बेहद इंपॉर्टेंट सिद्धांत था। इंडिया को किस तरह अंग्रेज कंगाल कर रहे थे, इस पर इन्होंने किताब लिखा था। पहले इंडियन अर्थशास्त्री हैं, फर्स्ट इंडियन इकोनॉमिस्ट हैं, जिन्होंने इंडिया के जीडीपी का डेटा लेखा जोखा दिया था बेटे, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। भारत का जीडीपी इन्होंने सबसे पहले तैयार किया था। आपको पता होगा कि इस समय इंडिया में ट्वेंटी रुपीज पर कैपिटा इनकम इन्होंने दिया था। तो दादा भाई नौरोजी बड़े ही पढ़े लिखे और धनी आदमी थे, इंग्लैंड भी गए थे और इंग्लैंड में आपको बताते हैं कि इंग्लैंड में लिबरल पार्टी के टिकट से फिंसबरी सीट से इलेक्शन लड़ा था। फिंसबरी सीट से इन्होंने लिबरल पार्टी के टिकट से इलेक्शन लड़ा था और फिंसबरी सीट से जीतकर ब्रिटिश पार्लियामेंट में यानी हाउस ऑफ कॉमन्स में चुने गए थे। पहले इंडियन हैं जिनको ब्रिटिश संसद के हाउस ऑफ कॉमन्स में फिंसबरी सीट से विजय मिला था। और वहाँ हाउस ऑफ कॉमन्स में इन्होंने भारत के आर्थिक बर्बादी को जमकर इन्होंने वहाँ पर भाषण दिया था। संसद के हाउस ऑफ कॉमन्स में भारत की अर्थव्यवस्था से रिलेटेड इन्होंने स्पीच भी दिया था। तो दादा भाई नौरोजी कांग्रेस के तीन बार अध्यक्ष बने थे। पहली बार 1886 में आईएनसी सेशन में कांग्रेस अध्यक्ष बने। दोबारा इन्होंने 1893 में कांग्रेस अध्यक्ष पद को संभाला और तिबारा 1906 में कांग्रेस अध्यक्ष पद पर फिर आए। 1906 में इन्होंने कलकत्ता सेशन में स्वराज कांग्रेस के मंच से मांग किया था। वैसे आपको बता दें कि बाल गंगाधर तिलक ने 1897 में कहा था, Swaraj is my birth right and I shall have it. But Bal Gangadhar Tilak का यह पर्सनल डिमांड था।
बाल गंगाधर तिलक ने कहा था, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। 1896 में 97 में कोर्ट में इनको पेश किया गया, उस समय कहा था। तो बेटे दादा भाई नौरोजी इंडिया के grand old man of India तीन बार कांग्रेस अध्यक्ष बने थे। पहली बार 1886 में, दोबारा 1893 में, तीसरी बार 1906 में कलकत्ता में तीसरी बार फिर बने थे। उस समय इन्होंने स्वराज कांग्रेस के मंच पर से डिमांड किया था। वैसे डफरिन के शासनकाल में 1887 में कांग्रेस का तीसरा सेशन हुआ था, थर्ड आईएनसी सेशन। बेटा यह अधिवेशन मद्रास में बुलाया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन, आईएनसी की full form Indian National Congress, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन। बेटे इस मद्रास अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? इसके प्रेसिडेंट अगर आपसे पूछा जाए तो बदरुद्दीन तैयब जी थे। बदरुद्दीन तैयब जी यह फर्स्ट मुस्लिम कांग्रेस प्रेसिडेंट थे बेटे, फर्स्ट मुस्लिम आईएनसी प्रेसिडेंट। यदि ऐसा कोई प्रश्न पूछा जाए आपसे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, तो बेटे याद रखें बदरुद्दीन तैयब जी, और यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है। 1885 में कांग्रेस का पहला अधिवेशन बॉम्बे में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में हुआ था, या पाठशाला में हुआ था, या कॉलेज में हुआ था। उसमें डब्ल्यू सी बनर्जी पहले अध्यक्ष बने थे और वह हिंदू थे। कांग्रेस का दूसरा सेशन कलकत्ता में दादा भाई नौरोजी अध्यक्ष बने। कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन मद्रास में बदरुद्दीन तैयब जी कांग्रेस अध्यक्ष बने। यह कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे बेटे, जबकि दादा भाई नौरोजी पारसी थे, डब्ल्यू सी बनर्जी हिंदू थे। और बेटे 1888 में, 1888 में कांग्रेस का चौथा अधिवेशन, फोर्थ आईएनसी सेशन, कांग्रेस का चौथा अधिवेशन इलाहाबाद में हुआ था। नया नाम इसका प्रयागराज है और इसमें अध्यक्ष बनाया गया था जॉर्ज यूले को। यह भी कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है, तो यहां यह ध्यान रखें कि जॉर्ज यूले फर्स्ट अंग्रेज कांग्रेस अध्यक्ष था। पहला अंग्रेज कांग्रेस अध्यक्ष जॉर्ज यूले बना था बेटे। Allan Octavian Hume, A O Hume ने कांग्रेस की स्थापना किया था। बट आपको बता देते हैं जॉर्ज यूले कांग्रेस के फर्स्ट अंग्रेज अध्यक्ष थे। वैसे जैसे फर्स्ट मुस्लिम अध्यक्ष कांग्रेस के बदरुद्दीन तैयब जी थे।
इसी वे में जॉर्ज यूले फर्स्ट अंग्रेज कांग्रेस प्रेसिडेंट था, जबकि हमने आपको बताया था कि A O Hume first general secretary Congress का था। वैसे तो तमाम अधिवेशन इंपॉर्टेंट है बेटे, लेकिन 1896 का कांग्रेस अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था। उस समय रहीमतुल्ला सयानी कांग्रेस अध्यक्ष थे। कलकत्ता के 1896 कांग्रेस सेशन में पहली बार वंदे मातरम गीत को गाया गया था और यह गीत आर एन टैगोर ने कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन 1896 में गाया था। दूसरी बात, वंदे मातरम गीत के रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी हैं बेटे। वंदे मातरम गीत की रचना बंकिम चंद्र चटर्जी ने किया था, आनंद मठ से लिया गया था। और आप यह भी जानते हैं कि वंदे मातरम में गॉडेस दुर्गा की पूजा किया गया है और बेटे गॉडेस दुर्गा को भारत माता के रूप में सिंबलाइज किया गया है। भारत माता किस गॉडेस पर बनाया गया है? देवी दुर्गा पर बनाया गया है। और देवी दुर्गा का गीत है वंदे मातरम, ओरिजिनली बंगाली में है, बाद में इसको संस्कृत में ट्रांसलेट किया है, आनंद मठ से लिया गया है। आनंद मठ के रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। आप जानते हैं आनंद मठ में बंगाल में नील विद्रोह का जिक्र किया गया है। नील का विद्रोह बंगाल में हुआ था, उसका जिक्र आनंद मठ किताब में है बेटे। और सन्यासी विद्रोह भी बंगाल में हुआ था अंग्रेजों के खिलाफ, उसका जिक्र भी आनंद मठ में है। तो चलिए इस तरह से ये तमाम बातें LORD DUFFERIN इत्यादि के बारे में हमने बताया है। अब हम आपको लिए चलते हैं LORD DUFFERIN के बाद नेक्स्ट जो गवर्नर जनरल आया लॉर्ड लैंसडॉन है बेटे। तो आइए देखते हैं कि लॉर्ड लैंसडॉन के शासनकाल में क्या-क्या घटनाएँ हैं। कुछ तो इंपॉर्टेंट घटनाएँ अवश्य मिलेंगी आपको। इतनी सारी बातें आप अगर ध्यान रख लेते हैं तो आई थिंक आपको इनसे ही क्वेश्चन मिलेगा, इनसे बाहर क्वेश्चन आपको देंगे ही नहीं। तो चलिए हम आपको नेक्स्ट गवर्नर जनरल के बारे में, लॉर्ड लैंसडॉन के बारे में बताते हैं। अगला वाइसराय था ये, नाम इसका लॉर्ड लैंसडॉन है। इसका टाइम पीरियड अगर आप देखें तो 1888 से 1894 तक ये वाइसराय था। तो आइए हम आपका, आपको इसके बारे में थोड़ा सा बताते हैं बेटे।
देखिए, इसकी शासनकाल की कुछ प्रमुख घटनाओं में अगर आप जाएँ तो सबसे इंपॉर्टेंट घटना आपको यहाँ पर यह मिलेगी कि इसके शासनकाल में अफगानिस्तान और भारत की सीमा का निर्धारण किया गया था। उसके लिए मार्टिमर डूरंड को अपॉइंट किया गया था। यह इसके शासनकाल का एक प्रमुख पॉइंट है बड़े, ठीक है। इसके शासनकाल का यह एक बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और आपको बताते हैं कि इसके शासनकाल में, इसके शासनकाल में 1893 में शिकागो में फर्स्ट विश्व धर्म सम्मेलन हुआ था, यानी first parliament of world religion Lord Lansdowne के समय में अमेरिका के शिकागो में हुआ था, जिसमें पूरे वर्ल्ड के प्रतिनिधि गए थे। भारत की तरफ से स्वामी विवेकानंद को भेजा गया था। विवेकानंद का जब समय आया मंच पर भाषण देने के लिए तो इनको तीन मिनट का समय दिया था कि आप जीरो पर बताएँ। स्वामी विवेकानंद ने तीन मिनट में अपना भाषण जब स्टार्ट किया तो सबसे पहला सेंटेंस जो बोला था वह इन्होंने कहा था, my dear brothers and sisters. इसी पर तालियों की गड़गड़ाहट हो गई। पहली बार किसी मंच पर यह सेंटेंस यूज करने वाले विवेकानंद पहले व्यक्ति हैं बड़े, my dear brothers and sisters. और फिर उसके बाद तीन मिनट इन्होंने जीरो पर बोला, इतना इफेक्टिव बोला कि वहाँ बैठे हजारों लोगों ने इनका समर्थन किया, तालियाँ बजाई, इनका हौसला अफजाई किया। और इनके इस स्पीच को सुनकर सिस्टर निवेदिता, जिनका असली नाम मार्गरेट नोबल था, वह इनकी प्रिय शिष्या बन गई थी। कई दफा ये पूछा गया है कि सिस्टर निवेदिता का असली नाम बताएँ, तो मार्गरेट नोबेल था, प्रिय शिष्या थी। सो बड़े विवेकानंद अगर फेमस हुए हैं तो 1893 के शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन में हुए हैं। इन्होंने सात दिन, सात दिन तक अपना भाषण दिया था। पहले दिन इन्होंने लगातार 18 घंटे बोले थे। इसके बाद ब्रेक दे देकर सात दिन में 122 घंटे का भाषण विवेकानंद ने अमेरिका के शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन में दिया था। यह विश्व का सबसे लंबा भाषण है बेटे। वेदांत योगा पर ये बोले थे। वेदांत योग पर इन्होंने 122 घंटे का स्पीच दिया है। यह विश्व का सबसे लंबा भाषण था। वैसे स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम, रियल नेम अगर आपसे पूछा जाए तो विवेकानंद का रियल नेम आप जानते हैं नरेंद्र नाथ दत्त था। नरेंद्र नाथ दत्त वास्तविक नाम था। ट्वेल्थ जनवरी 1863 को ये पैदा हुए थे। 12 जनवरी 1863 को पैदा हुए थे। ट्वेल्थ जनवरी को अब भारत की सरकार नेशनल यूथ डे के रूप में मनाती है, राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाती है। 1902 में विवेकानंद का देहांत इंसोमेनिया के कारण हो गया था, नींद न आने की बीमारी थी बड़े। इनके गुरुजी का नाम तो आप सभी जानते हैं, रामकृष्ण परमहंस थे। रामकृष्ण परमहंस के कई बार बुलाने पर भी नहीं गए थे, अंत में गए, उनके शिष्य बन गए। इनको विवेकानंद की टाइटल, नरेंद्रनाथ दत्त को विवेकानंद की उपाधि राजस्थान के खेतड़ी के राजा अजीत सिंह ने दिया था। कई बार पूछा गया ये राज रा, इनको विवेकानंद की टाइटल राजस्थान के खेतड़ी के राजा अजीत सिंह ने दिया था। तो बेटे कई सारी बातें हैं इसके शासनकाल में, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट जो है, एक तो ये आप ध्यान रखें, 1893 में the first parliament of world religions यह बेटी शिकागो में हुआ था। अमेरिका के शिकागो में यह सम्मेलन हुआ था। हिंदी में अगर देखें तो प्रथम विश्व धर्म सम्मेलन था। अमेरिका के शिकागो में इंडिया की तरफ से स्वामी विवेकानंद गए थे। और स्वामी विवेकानंद का रियल नेम आप अवश्य लिख लें, स्वामी विवेकानंद। इनका वास्तविक नाम अगर आपसे पूछा जाए तो नरेंद्रनाथ दत्त था। नरेंद्र नाथ दत्त यह इनका रियल नेम था। और 12 जनवरी अठारह को पैदा हुए थे। इनका देहांत 1902 में उनतालीस वर्ष की अवस्था में इंसोमेनिया बीमारी से हुआ था। 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। नेशनल यूथ डे अर्थात राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में इनका जन्मदिन मनाया जाता है बेटे। विवेकानंद ये टाइटल अगर आपसे पूछें तो राजा अजीत सिंह ने दिया था। राजा अजीत सिंह यह खेतड़ी के राजा थे बेटे। खेतड़ी के राजा, खेतड़ी राजस्थान में है। विवेकानंद का एक बड़ा ही फेमस स्लोगन था, arise, awake, stop not until the goal is reached. उठो, जागो, तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य मिल न जाए। सो विवेकानंद, इनके गुरुजी का नाम आप जानते हैं, रामकृष्ण परमहंस था। रामकृष्ण परमहंस।
और बेटे इन्होंने अपने गुरुजी के नाम पर 1897 में या कहीं-कहीं 1896 दिया होता है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किया था। तो रामकृष्ण मिशन इसकी स्थापना इन्होंने कैलकाटा में किया था। और इनकी प्रिय शिष्या का नाम अगर आपसे पूछा जाए, इनकी डिसाइपल, फीमेल डिसाइपल, प्रिय शिष्या, तो बेटे सिस्टर निवेदिता। इनको, इनका रियल नेम है मार्गरेट नोबेल। मार्गरेट नोबेल यह इनका वास्तविक नाम था। तो प्रिय शिष्या थी। इनके अलावा हजारों इनके शिष्य बने थे बड़े। तो यह एक प्रमुख घटना इंटरनेशनल लेवल पर घटित हुआ था बेटे। और इसके अलावा आपको हम बताते हैं कि 1893 में बाल गंगाधर तिलक ने 1893 में बाल गंगाधर तिलक ने गणपति फेस्टिवल को महाराष्ट्र में फिर से स्टार्ट किया था। तो ध्यान रखें, गणपति त्योहार सबसे पहले शिवाजी ने महाराष्ट्र में स्टार्ट किया था। इसे रिवाइव 1893 में बाल गंगाधर तिलक ने किया था। गणपति त्योहार के द्वारा, गणपति चतुर्थी के द्वारा गणपति का त्योहार 10 दिन तक मनाया जाता है और अक्सर यह अक्टूबर महीने में पड़ता है, गणेश चतुर्थी जब होती है उसके बाद। यहां पर एक बात बताते हैं, अगर सबसे पहले पूछा जाए कि गणपति फेस्टिवल महाराष्ट्र में किसने स्टार्ट किया था, तो शिवाजी ने स्टार्ट किया था। लेकिन इसको रिवाइव किसने किया है, तो 1893 में गणपति त्योहार को बाल गंगाधर तिलक ने स्टार्ट री रिवाइव किया, मतलब पुनः स्टार्ट स्टार्ट किया है। दरअसल यह हिंदुत्व को बढ़ावा देने के लिए। और 1895 में बाल गंगाधर तिलक ने शिवाजी के नाम पर शिवाजी फेस्टिवल स्टार्ट किया था। तो वैसे आप देखें तो तिलक के ये दो त्योहार महाराष्ट्र में बेहद इंपॉर्टेंट है बेटे। तो हम इसको मिटा देते हैं और फिर तिलक के द्वारा स्टार्ट किए गए दो प्रमुख फेस्टिवल्स के बारे में हम आपको और बताते हैं। तो बाल गंगाधर तिलक इस समय अपने पॉलिटिकल कैरियर के काफी उच्च स्थान पर थे बेटे। तो 1893 में गणपति फेस्टिवल या इसको गणपति त्योहार महाराष्ट्र में, और बेटे 1895 में भी हम बता देते हैं शिवाजी फेस्टिवल, शिवाजी फेस्टिवल यानी शिवाजी त्योहार।
यह दोनों महाराष्ट्र में बीजी तिलक ने स्टार्ट किया था। इसलिए स्टार्ट किया था कि हिंदुइज्म, हिंदुत्व को पुनर्स्थापित करने के लिए। आप जानते हैं बाल गंगाधर तिलक बड़े ही कट्टर मिजाज के नेता थे। यही बाल गंगाधर तिलक थे जो गरम दल के नेता थे। एक अंग्रेज इतिहासकार शिरोल हैं बेटे, शिरोल, बाल गंगाधर तिलक को शिरोल ने फादर ऑफ अनरेस्ट कहा है, असंतुष्टों का नेता कहा है। वैसे 1856 में तिलक पैदा हुए थे और 1920 में, 1920 में तिलक का देहांत हुआ था। तिलक के डेथ के बाद इनको कंधा शौकत अली ने दिया था। इन्होंने मुसलमानों के अगेंस्ट जहर उगला था। फिर भी शौकत अली मुस्लिम लीग के प्रमुख नेता 1920 में डेथ पर इनको कंधा दिया था बड़े। बाल गंगाधर तिलक रत्नागिरी जिले में महाराष्ट्र में पैदा हुए थे और चितपावन ब्राह्मण थे बेटे। चितपावन ब्राह्मण बड़े कट्टर ब्राह्मण होते हैं और बाल गंगाधर तिलक चितपावन ब्राह्मण के साथ साथ कट्टर मराठा भी थे। इन्होंने दो पत्रिकाएं निकाला था, केसरी, केसरी पत्रिका मराठी भाषा में निकालते थे और मराठा पत्रिका इंग्लिश में प्रकाशित करते थे। इन्होंने दो प्रसिद्ध किताब भी लिखा है। एक तो है आर्कटिक होम ऑफ वेदास, जिसमें तिलक ने यह कहा कि आर्य मध्य आर्य आर्कटिक ध्रुव प्रदेश से भारत में आए थे। दूसरी किताब गीता रहस्य इन्होंने मांडले जेल में रहकर लिखा था। कौन सी किताब जेल में रहकर लिखा है बेटे? गीता रहस्य। मांडले जेल छह साल गए थे, 1908 से 1914 तक बर्मा के मांडले जेल में थे, तो इन्होंने गीता रहस्य किताब लिखा था। बड़े कट्टर मिजाज के थे। इन्होंने एक लेख प्रकाशित किया था, एक लेख प्रकाशित किया था केसरी पत्रिका में, आगे हम आपको बताएंगे, यहां नहीं। तो ये दोनों त्योहार याद रखिएगा। सबसे पहले गणपति त्योहार शिवाजी ने स्टार्ट किया था, इसको बाल गंगाधर तिलक ने 1893 में रिवाइव किया। साथ ही तिलक ने शिवाजी के नाम पर शिवाजी फेस्टिवल स्टार्ट किया बेटे, क्योंकि हिंदुत्व को प्रमोट करने के लिए कहा कि जिस तरह शिवाजी औरंगजेब के अगेंस्ट में अपना धन बल सब न्यौछावर कर दिया, उसी तरह हमें अंग्रेजों के खिलाफ अपने बल का प्रयोग करके यहां से इनको भगाना चाहिए। चलिए बेटे एक पॉइंट ये भी ध्यान रखें, 1893 94 में Mortimer, Mortimer Durand demarcated Indo Afghan border.
आप शायद जानते हैं, भारत अफगानिस्तान का बॉर्डर इन्होंने डिसाइड किया था। नाम है इनका मार्टिमर डूरंड। आप शायद जानते हैं डूरंड लाइन। आज की डेट में अगर आपसे पूछा जाए डूरंड लाइन किसके बीच में है, तो बेटे यह लाइन वर्तमान में पीओके अफगानिस्तान के बीच में है, करंट में। पाक अधिकृत कश्मीर अफगानिस्तान के बीच में डूरंड लाइन है और यह लाइन इस समय खींची गई थी 1894 में। तो ये याद रखिएगा, अगर यह पूछा जाए कि डूरंड लाइन किस गवर्नर जनरल वाइसराय के समय में डिमार्केट की गई थी, तो लॉर्ड लैंसडॉन के समय में बेटे, लॉर्ड लैंसडॉन के समय में यह वाइसराय था। इसके शासनकाल में डूरंड लाइन को 1894 में खींचा गया था। यह प्रश्न पूछा जा चुका है। और पहले भारत और अफगानिस्तान के बीच था, लेकिन जब पाकिस्तान 1947 में पीओके पर कब्जा जमा लिया तो यह पीओके और अफगानिस्तान के बीच की लाइन है बेटे। I think आप समझ गए होंगे। चलिए इसके बाद हम आपको आगे नेक्स्ट अगला वाइसराय की तरफ लिए चलते हैं। तो आप बताएँ, समझ में आ रहा है बेटे? I think आप सभी लोग अच्छी तरह से पढ़ रहे हैं, समझ भी रहे होंगे। आ, हमने देखा नहीं आपके कोई डाउट्स हैं तो हम आपको एक बार देख लेते हैं इसमें डाउट्स। अगर कोई डाउट्स हैं तो आपका ये डाउट क्लियर करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो कुछ बच्चों ने लिखे हुए हैं वेलेंटाइन शिरोल, बिल्कुल बड़े वेलेंटाइन शिरोल, संजीव कुमार, बहुत बढ़िया, ठीक। अच्छा, संजीव कुमार विवेकानंद स्कूल से पढ़े हुए हैं, बहुत बढ़िया। Sachin Gurilla, Sachin Gurilla, I am I am your paid batch student, okay बेटे सचिन, बहुत बढ़िया। संजीव कुमार भाई मॉर्निंग है क्या तुम्हारे वहाँ? अच्छा चलिए कोई बात नहीं, हो सकता अमेरिका से पढ़ रहे हैं भाई, भाई अगर हो सकता है <laughs> अमेरिका से पढ़ रहे हो तो अभी तो अमेरिका में तो इसमें मॉर्निंग ही होगा, तो ऐसा नहीं बोलिए, हो सकता है क्योंकि हमारे साथ बच्चे जुड़ जाते हैं, अमेरिका के भी होते हैं बेटे History पढ़ने के लिए, क्योंकि History इंडियन स्कूल्स में अमेरिका में जो है वो सिलेबस History वहाँ पर है, तो हो सकता है वहाँ मॉर्निंग होगा, बिल्कुल होगा। राजीव नमस्ते बेटे, नमस्ते। संजीव कुमार जी सर, अ, संजीव कुमार जी सर बताएँ, बी एल मीना भी हैं, राम राम भाई दिल्ली से। विमल, विमल सर UPSC के लिए गाइड, बेटे UPSC के लिए History में गाइड वी वी एन अग्निहोत्री की किताब ले लो, वी के अग्निहोत्री बढ़िया किताब है। चलिए, वैभव सिंह समझ में आ रहा है, तो अब हम टाइम नहीं लेंगे आपका, क्योंकि आप लोग समझ रहे हैं, कोई डाउट नहीं रहा। तो आइए हम आपको लिए चलते हैं LORD ELGIN सेकेंड के बारे में अब बताएंगे बेटे। LORD ELGIN सेकेंड के बारे में अब हम आपको बताने वाले हैं। आज की क्लास नेक्स्ट सैटरडे में, यानी कल भी क्लास होगी बेटे, आज फ्राइडे है ना, कल सैटरडे भी क्लास होगी, लेकिन संडे में क्लास नहीं होगी, फिर मंडे से क्लास होगी। तो ध्यान रखें, लगभग पर डे हम क्लास ले रहे हैं और मंडे को हो सकता है हम आपको एमसीक्यू कराएं फिर से Modern History पर। तो ऐसा ही करते हैं, एक दिन एमसीक्यू करते हैं, एक दिन कोर्स को खींचते हैं, दोनों फायदा होगा बेटे। आइए, LORD ELGIN सेकेंड, इसका टाइम पीरियड है 1894 से 1898। तो बेटे LORD ELGIN नाम है इसका, LORD ELGIN द्वितीय। इससे पहले फर्स्ट भी आया हुआ है जिसको हम करा चुके हैं। तो आज हम आपको LORD ELGIN सेकेंड के बारे में अब बता रहे हैं बेटे, और आज की क्लास का ये आखिरी टॉपिक है। तो चलिए हम आपको इसके बारे में बताते हैं। देखिए, इसके शासनकाल की खास बात क्या है, तो खास बात पर हम आपको लिए चलते हैं जो कि बेहद इंपॉर्टेंट होने वाला है। आ, 1897 में, इस वर्ष 1897 में चापेकर ब्रदर्स, चापेकर ब्रदर्स का नाम है बेटे बालकृष्ण एंड दामोदर, बालकृष्ण दामोदर चापेकर बंधु कहलाते हैं। बालकृष्ण दामोदर चापेकर बंधु कहलाते हैं। इन दोनों भाइयों ने डब्ल्यू सी रैंड की हत्या, जो कि पुणे का प्लेग कमिश्नर था, जिसके अंडर में आठ सौ तिरानवे लोग, अंग्रेज और नेटिव लोग काम कर रहे थे। शायद आपको पता होगा, बुबोनिकल, बुबोनिक प्लेग के बारे में सुना है, बड़ा खतरनाक प्लेग होता है बुबोनिक, बुबोनिक प्लेग। यह bubonic plague Mesopotamia, China, Japan, Asia के कई देशों में खतरनाक प्लेग फैला हुआ था। स्टार्ट हुआ मेसोपोटामिया यानी इराक से, चाइना में भी फैल गया, बर्मा में भी फैल गया और तमाम एशियाई देशों में फैल गया। भारत में भी बॉम्बे में प्लेग बड़ी तेजी से फैला। अब प्लेग फैलने के बाद आप जानते हैं लोग भागना स्टार्ट करते हैं, अपने अपने घरों की तरफ जाना रवाना होने लगते हैं। तो बॉम्बे में जब प्लेग फैला तो फैक्ट्रियों, कारखानों इत्यादि के मजदूर भागने लगे, क्योंकि प्लेग ने महामारी का रूप ले लिया था और इसमें लगभग 10 लाख लोग मारे गए थे। अब प्लेग पर कंट्रोल पाने के लिए एक तो डब्ल्यू सी रैंड को अपॉइंट किया गया था, दूसरा एयर्स्ट को अपॉइंट किया गया था। दोनों के अंडर में आठ सौ तिरानवे यूरोपियन प्लस नेटिव लोग अंडर में किए गए कि भाई प्लेग फैलने ना पाए। प्लेग चूहे से फैलता है, ये आप सबको पता है, लेकिन W C Rand plague commissioner था, इसने बेटे प्लेग को कंट्रोल नहीं कर पाया, महामारी का रूप ले लिया। इससे रुष्ट होकर चापेकर ब्रदर ने 1897 में डब्ल्यू सी रैंड की हत्या कर दिया था। अब एक पॉइंट यहां पर और आपको बता देते हैं, 1897 में प्लेग के खिलाफ केसरी पत्रिका में बाल गंगाधर तिलक ने एक उकसाने वाले लेख को लिखा था। उकसाने का मतलब होता है एग्रेशन, एग्रेसिव, आक्रामक नीति का लेख लिखा था, यानी क्रांतिकारियों को उकसाने के लिए लेख लिखा था, जिससे उकसाए गए या जिससे प्रभावित होकर चापेकर ब्रदर बालकृष्ण दामोदर ने डब्ल्यू सी रैंड की हत्या कर दिया था। बालकृष्ण दामोदर इनको पकड़ा गया था। बाल गंगाधर तिलक को भी अरेस्ट किया गया था। 1897 में बाल गंगाधर तिलक को भी, इनको भी 18 महीने की सजा हुई थी बड़े। उस केसरी पत्रिका में लेख लिखे जाने की वजह से बाल गंगाधर तिलक को मांडले जेल 1897 में 18 महीने के लिए भेजा गया था। क्यों? केसरी पत्रिका मराठी भाषा में इन्होंने डब्ल्यू सी रैंड की हत्या के लिए लोगों को उकसाया था, जिसमें चापेकर ब्रदर बालकृष्ण दामोदर ने डब्ल्यू सी रैंड की हत्या कर दिया था। इसलिए 1897 में जब बाल गंगाधर तिलक को कोर्ट में पेश किया गया तो उसी समय कोर्ट में बाल गंगाधर तिलक ने यह नारा दिया था कि स्वराज हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे।
Swaraj is my birth right and I shall have it 1897 में। यह नारा तिलक ने दिया था, कोर्ट में दिया था, पुणे की एक अदालत में दिया था। और फिर तिलक को 18 महीने निष्कासित कर दिया था बर्मा के मांडले जेल में। बाल गंगाधर तिलक के अलावा लाला लाजपत राय को भी, इनको भी बाद में भेजा गया था। एक बात और बताते हैं बेटे, बाल गंगाधर तिलक को दो बार मांडले जेल की सजा हुई थी। 1897 में पहली बार 18 महीने के लिए भेजा गया था। 1908 में दूसरी बार 6 साल के लिए मांडले जेल की सजा इनको हुई थी। तो इस तरह से याद रखिएगा, चापेकर बंधुओं ने डब्ल्यू सी रैंड की हत्या कर दिया था। डब्ल्यू सी रैंड यह प्लेग कमिश्नर था, प्लेग कमिश्नर था, ठीक है, यह प्लेग कमिश्नर था। कहां का? पुणे का बेटे, पुणे का प्लेग कमिश्नर था। इसके साथ आयर्स्ट भी एक थे, इनको नहीं मारा, यह भी थे आयर्स्ट, यह भी थे, इनको नहीं, इसी को मारा था। तो प्लेग कमिश्नर, इनके अंडर में बेटे आठ सौ तिरानवे यूरोपियन प्लस नेटिव लोग काम कर रहे थे। बॉम्बे में प्लेग को रोक नहीं पाए, बल्कि इन्होंने प्लेग को और बढ़ाया और कई निरीह लोगों को इन्होंने पकड़वाया, उनको पिटवाया। पुणे के कई सारे लोग पकड़े गए, उनको पिटवाया भी। इस प्लेग से बेटे, बॉम्बे में फैले प्लेग से 10 लाख लोग मारे गए थे। युवाओं का इस पर गुस्सा था, इसलिए चापेकर ब्रदर्स ने 1897 में डब्ल्यू सी रैंड की हत्या किया था। यह प्रश्न कई बार पूछा गया है और प्रोबेबली इंडिया में this was the first political murder. India में फर्स्ट पॉलिटिकल मर्डर था बेटे, फर्स्ट पॉलिटिकल मर्डर, यह भारत में प्रथम राजनैतिक हत्या थी बेटे। यह भारत में पहली राजनैतिक हत्या माना गया है। इसको उकसाने के लिए 1897 में तिलक ने केसरी पत्रिका में एक लेख लिखा था, केसरी मैगजीन।
बीजी तिलक का है बेटे। और यह पत्रिका यह मराठी भाषा में निकालते थे, जबकि एक अन्य पत्रिका भी थी मराठा। बाल गंगाधर तिलक की दूसरी पत्रिका है मराठा, और यह इंग्लिश में प्रकाशित करते थे, तो इसमें आक्रामक लेख नहीं लिखते थे, इसी में ज्यादा आक्रामक लेख लिखते थे। तो 1897 में तिलक ने एक आक्रामक लेख लिखा था, यानी इनको उकसाया था इसकी हत्या के लिए, इसलिए बाल गंगाधर तिलक को भी अरेस्ट किया गया था। और कोर्ट में इन्होंने इसी समय 1897 में पुणे के एक अदालत में कहा था कि Swaraj is my birth right, Swaraj is my birth right and I shall have it, I shall have it. Swaraj मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे। यह नारा, यह स्लोगन 1897 में एक अदालत में इन्होंने दिया था और इस अदालत ने इनको 18 महीने, 18 मंथ्स मांडले जेल की सजा सुनाई थी। मांडले जेल आप जानते हैं बर्मा में है। तो बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है 1897 में चापेकर ब्रदर के द्वारा डब्ल्यू सी रैंड की हत्या। W C Rand play commissioner था बेटे। तो ये सारी बातें आप याद रखिएगा। बाल गंगाधर तिलक का रोल यहाँ पर बहुत ज्यादा था। बाल गंगाधर तिलक कई बार, इसलिए इनको कहा गया है बाल गंगाधर तिलक को वेलेंटाइन शिरोल ने, हिस्टोरियन हैं वेलेंटाइन शिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को फादर ऑफ अनरेस्ट कहा है बेटे। लाल बाल पाल, लाल बाल पाल, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल में तीनों में एक्सट्रीमिस्ट नेता बाल गंगाधर तिलक थे। और बाल गंगाधर तिलक को वेलेंटाइन शिरोल ने असंतुष्टों का जनक कहा है, फादर ऑफ अनरेस्ट कहा है। इसीलिए क्योंकि बाल गंगाधर तिलक अपने लेख के द्वारा क्रांतिकारियों को उकसाते थे, अंग्रेजों को मरवाते थे। कई लेख ऐसे एक्साइट करने वाले थे, क्रांतिकारियों को उकसाने वाले थे बेटे। और आपको बताएँ, बाल गंगाधर तिलक ने कहा कि अगर आपके घर में चोर घुस जाए तो शोर मत मचाओ, घर का दरवाजा बंद करके घर में आग लगा दो, घर सहित चोर जल के मर जाएगा। अर्थात उनका मकसद यह था कि इंडिया हमारा घर है, अंग्रेज रूपी चोर घुस आए हैं, शोर मचाओगे तो भाग जाएँगे, जहाँ पाओ वहीं इनको उड़ा दो। इस तरह के लेख लिखते थे, उकसाते थे बड़े। तो एल्गिन के शासनकाल का यह एक महत्वपूर्ण पॉइंट था। और वैसे एल्गिन के समय में 1897 में, 1897 में बड़ा भयानक अकाल फिर पड़ा था बड़े।
और इस अकाल से कई सारा क्षेत्र प्रभावित था। 1897 में, 1896-97 में इसके शासनकाल में फिर अकाल पड़ा था। और बेटे अकाल से निपटने के लिए फेमाइन कोड का गठन किया गया, थोड़ा बहुत मदद भी हो जाता था। और इसके शासनकाल में 1896 या 97 में रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने किया था। लेकिन एक पॉइंट यहाँ पर और बताएँगे जो हमने आपको थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था, वह बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो बेटे यहाँ पर एक पॉइंट, वह बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे हम आपको बताने वाले हैं, उसको आप ध्यान से सुने। और वह कौन सा पॉइंट है बेटे? आ, यह पॉइंट 1896 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन, यह पॉइंट बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। 1896 में, 1896 में कैलकाटा आईएनसी सेशन, ये है पॉइंट। इसके अध्यक्ष रहीमतुल्ला सयानी थे। रहीमतुल्ला सयानी यह इसके अध्यक्ष बने थे। यहाँ पर बेटे कलकत्ता आईएनसी सेशन बेहद इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी समय यह गीत गाया गया था, वंदे मातरम। आर एन टैगोर ने इसको गाया था। वैसे आज इसको गाने से परहेज किया जाता है, बट पहली बार इस गीत को कांग्रेस के इसी अधिवेशन में आर एन टैगोर ने गाया था। लेकिन बेटे आप जानते हैं इस गीत के रचयिता अगर आपसे पूछा जाए इस गीत की रचना किसने किया है, तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने इसको रचा है। बंकिम चंद्र चटर्जी इस गीत की रचना इन्होंने किया है और यह गीत आनंद मठ से लिया गया है। आनंद मठ के लेखक बंकिम चंद्र चटर्जी हैं और इस किताब में इंडिगो मूवमेंट का जिक्र है। इंडिगो मूवमेंट का मतलब आप जानते हैं, नील के खिलाफ विद्रोह। तो नील के खिलाफ विद्रोह, नील खेती होने बोने से, नील खेती बोने से जमीन बर्बाद हो जाती थी, बंजर हो जाती थी। किसानों ने बंगाल में नील के खिलाफ विद्रोह किया था। और एक सन्यासी विद्रोह का भी जिक्र है इसमें, सन्यासी रेबेल का भी जिक्र है। इनके बारे में हम प्रीवियस क्लास में बता चुके हैं बेटे। तो बंगाल में दो प्रसिद्ध विद्रोह हुए थे, सन्यासियों का विद्रोह और इंडिगो मूवमेंट, दोनों का जिक्र आनंद मठ में है। बाकी नील विद्रोह पर एक किताब वैसे और है, नील दर्पण नाम है। नील दर्पण, यह किताब दीन बंधु मित्र ने लिखा है। यह एक प्ले है, नील दर्पण एक प्ले है, दीनबंधु मित्र ने लिखा है, इसी नील विद्रोह पर है बेटे। तो इस तरह से कलकत्ता सेशन बेहद इंपॉर्टेंट है। यह गीत गाया गया था और इस गीत को अगर आपसे पूछे किसके लिए लिखा गया है तो दुर्गा के लिए है, गॉडेस दुर्गा के लिए यह गीत लिखा गया था। भारत माता किस देवी पर बनाया गया बेटे? तो भारत माता सिंबलाइज दुर्गा, गॉडेस दुर्गा पर किया गया है। तो ये सब बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है और आई थिंक आपको यह पॉइंट समझ में आया होगा। बेटे ऑनेस्टली आपको पढ़ा रहे हैं, आप लोग ऑनेस्टली पढ़ रहे हैं। आप लोग अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किए हों तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आपको फ्री में सारी क्लासेस मिल रही बेटे। इंडियन फ्लैग को किसने डिजाइन किया था? तो वेंकैया पिंगले ने किया था बेटे। वेंकैया पिंगले ने भारतीय तिरंगे झंडे को डिजाइन किया था। तीन रेशियो दो का है। भारत माता की पेंटिंग पेंटर कौन है बेटे? भारत माता के पेंटिंग के पेंटर तो अभी आपको बताते हैं। बाल गंगाधर तिलक बेटे कभी भी कांग्रेस अध्यक्ष नहीं बन पाए थे। बाल गंगाधर तिलक कभी भी कांग्रेस अध्यक्ष नहीं बन पाए थे। एकमात्र ऐसे कांग्रेसी नेता हैं जो कभी भी कांग्रेस अध्यक्ष नहीं बन पाए। और आप जानते हैं कि बाल गंगाधर तिलक कांग्रेस अध्यक्ष बनने के लिए तरस गए थे, लेकिन बेटे इनको बनने नहीं दिया। समझ रहे हैं? बताएं और कोई? तो बताएं बेटे। तो ये पॉइंट हम आपको बता रहे हैं सारे, अगर आप पूछना चाहें। हमारे पास संजीव के क्वेश्चन है, भारत माता की पेंटिंग। बेटे भारत माता की पेंटिंग अच्छा बता देते हैं, अभी याद आ जाएगा। सर करेक्ट कीजिए, क्या बताएं, क्या करेक्ट करें? इंडियन फ्लैग के डिजाइनर कौन थे बेटे? वेंकैया पिंगले। महात्मा गांधी कौन से सेशन के प्रेसिडेंट थे? महात्मा गांधी 1924 में थे बेटे, बेलगांव सेशन में बने थे। आप इतने आगे आगे क्यों पूछ रहे हैं? जो पढ़ा रहे हैं उसमें से पूछो। 1924 में महात्मा गांधी बेलगांव सेशन में अध्यक्ष पहली बार बने थे।
तीन रेशियो दो का फ्लैग है। भारत माता की पेंटिंग अभिनेन्द्रनाथ टैगोर ने बनाई थी, बिल्कुल ठीक है। अभिनेन्द्र अभिनेन्द्रनाथ टैगोर ने, बिल्कुल सही है। पहली पेंटिंग भारत माता की अभिनेन्द्रनाथ टैगोर ने बनाई थी। तो और बताएँ बेटे, और कोई डाउट है तो आप पूछें। बाकी इस चैनल को थोड़ा लाइक कर दो बेटे, सब्सक्राइब कर दो ना सब्सक्राइब किए हो। उदय नारायण भी हैं, ओके। अंकज शर्मा, बीजी तिलक जी की बुक का नाम। बाल गंगाधर तिलक ने आर्कटिक होम ऑफ वेदास नामक किताब लिखा बेटे, और दूसरी किताब गीता रहस्य है। संजीव कुमार सर क्वेश्चन कहीं से भी पूछ सकते हैं ना? बिल्कुल पूछ सकते बेटे, लेकिन हम कोई इतने बड़े विद्वान नहीं हैं कि हमारा जो अंटीना है हर जगह पहुँच जाए। हम भी एक इंसान हैं। अब हम इतने ज़्यादा आपके क्वेश्चंस को हो सकता ना बता पाए सारे, ऐसा नहीं है कि भाई हमें सारा कुछ आता है। इतिहास बहुत बड़ा है बेटे, History ज्योग्राफी बड़ी बेवफा, रात भर रटो दिन में सफा। आप तो क्वेश्चन जो पूछ रहे होंगे या तो बुक्स से पूछ रहे होंगे, या फिर क्वेश्चन पेपर्स आपके पास होगा, या फिर कलेक्शन ऑफ क्वेश्चंस होगा, वहाँ से आप पूछ रहे हैं और आपके पास आंसर्स भी हैं, फिर भी आप मेरा टेस्ट ले रहे हो। तो बेटे हो सकता है कभी-कभी गलत भी हो जाता हूँ। बेटे History ही कह रहा हूँ, History बहुत वास्ट है। History कोई एक दो पन्ने की चीज थोड़ी ना है यार। एंशियंट है, मेडिवल है, मॉडर्न है, साउथ इंडियन History है और वर्ल्ड History है बेटे। History में तनिक थोड़ी ना है, बहुत सारी बातें हैं। इतनी सारी इंफॉर्मेशन माइंड में रखना थोड़ा इम्पॉसिबल नहीं लगता आपको? बिल्कुल इंसाइक्लोपीडिया हूँ, लेकिन जो जेन्युइन क्वेश्चन उसको पूछेंगे तो आपको बताएँगे। अब ऐसा नहीं कि आप सारी बुक रख के बैठे हो और फिर उसके बाद उसमें से क्वेश्चन पूछो, बेटा हो सकता है गलत हो जाए। अब जैसे बाल गंगाधर तिलक कभी भी कांग्रेस अध्यक्ष नहीं बन पाए। कांग्रेस अध्यक्ष बनने के लिए तिलक तरस गए, लेकिन इनको कभी भी कांग्रेस अध्यक्ष बनने नहीं दिया गया। कारण कि यह एक्सट्रीमिस्ट नेता थे, बड़े ही उग्र प्रवृत्ति के नेता थे। गांधी तथा अन्य कई नेताओं ने इनको कांग्रेस अध्यक्ष बनने ही नहीं दिया और बड़े इच्छुक थे। 1907 में, 1907 में कांग्रेस अध्यक्ष बनना चाहते थे और कांग्रेस का सेशन 1907 में पुणे में बुलाना चाहते थे। हम इसको आगे बताएँगे आपको। ना तो इनकी इच्छा पुणे में सेशन हुआ, ना ही इनको अध्यक्ष चुना गया, बल्कि 1907 का सेशन सूरत में बुलाया गया और रास बिहारी घोष को अध्यक्ष बना दिया।
और सूरत जो था नरम दल वाले लोगों का गढ़ था, यानी फिरोज शाह मेहता, गोपाल कृष्ण गोखले का गढ़ था, जबकि पुणे गरम दल वालों का गढ़ था। तो इस तरह कांग्रेस अध्यक्ष बनने नहीं दिया। वैसे आप जानते हैं 1907 में सूरत सेशन में जब चल रहा था तो यहाँ जनता भी आती थी इनके भाषण सुनने के लिए। जनता एक दो नहीं थी बड़े, काफी जनता आई हुई थी। बीच में से किसी ने एक जूता निकाल के मंच पर फेंका और वह जूता फिरोज शाह मेहता के सिर में जाके लगी। नरम दल वालों ने सोचा कि ये काम गरम दल वालों ने करवाया है। नरम दल मंच पर से उतरे और फिरोज शाह मेहता के घर चले गए, वहां पर पर्सनल मीटिंग किया। गरम दल वाले बाल गंगाधर तिलक के घर पुणे में गए, वहां पर मीटिंग किया। इस तरह से नरम दल गरम दल 1907 सूरत सेशन में अलग हो गया था। बाल गंगाधर तिलक, लाल बाल पाल यह कांग्रेस से अलग हो गए थे, जबकि मंच पर से सबसे पहले नरम दल वालों ने उतरे हैं। एक्चुअल कांग्रेस नरम दल वालों के पास थी। 1916 में जाके विभाजन हटा था बड़े। सेवन इयर्स वार का क्या कारण था? यूरोप में ब्रिटेन फ्रांस के बीच तनाव 1856 से अठारह तक चला था। Seven years war Britain France के बीच तनाव, ब्रिटेन और फ्रांस के बीच चल रहे इंपीरियलिज्म, कॉलोनियलिज्म इत्यादि के कारण ही हुआ था बड़े। तो बेटे आज की क्लास हम यहीं खत्म कर रहे हैं फिर, ठीक है। आज की क्लास यहीं पर फिनिश करेंगे। नेक्स्ट क्लास में आपसे फिर कल मुलाकात होगी बेटे, कल यानी सैटरडे है, और इसके आगे हम आपको लॉर्ड कर्जन के बारे में बताएंगे। आप इसके आगे लॉर्ड कर्जन को पढ़ाएंगे बेटे। 1898 से 1905 तक लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में तमाम काम हुए थे बेटे। संजीव ओके, और Pankaj Chauhan thank you sir, thank you बेटे। तो इसको जो लोग सब्सक्राइब न किए हों कर लें, और जो लोग लाइक किए न किए हों लाइक भी कर दें, और अपने यार दोस्तों में शेयर कर दो बेटे। गुड नाइट बेटे। अंकज कल होगी क्लास? बिल्कुल होगी कल क्लास। अब हम डेली कर रहे हैं बेटे, कभी कभी शादी विवाह था तो इसलिए बंद था, नहीं तो क्लास तो अब डेली कर रहे हैं लगभग, ठीक है। तो इस तरह आज की क्लास बेटे यहीं पर ख़त्म करते हैं। कल की क्लास हम आपको इससे आगे स्टार्ट करेंगे, कहाँ के बारे में बताएंगे, लॉर्ड कर्जन से आगे चलेंगे बेटे, या तो फिर कल एमसीक्यू भी करा सकते हैं, कुछ भी हो सकता है बेटे। तो चलिए कल मिलते हैं नेक्स्ट डे। कल संडे क्लास नहीं होगी, संडे छुट्टी रखता हूं बेटे, कोई क्लास नहीं होती है। ओके बेटे, B L Meena, Sanjeev Kumar good night. तो कल सैटरडे, चलिए बेटे मिलते हैं कल। Okay good night.